हेलो अब्रीबोर वेल्कम बेक चुमा यूटूब चैनल सैनी लेर्णिंग क्लासेस और मैं हूँ आपके एजुकेटर नेहा सैनी तो आज हम टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं निन हाइडरीन टेस्ट के बारे में तो आज आपका टॉपिक जो शुरू हो रहा है वो कौन सा ह में निन हाय कुकर सब्सक्राइब करने के लिए ट्र हारो इसको प्रोटीन को टेस्ट करने के लिए यानि कि जो अमाईमो एसेट्स होते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए क्वालिटेटिव ली और इसको यूज़ करते हैं इसमें एक इम्पोर्टेट्न लाइन हे इस स्टोंग उक्षिडाइजिंग अज़ेंट जो कि react करता है amino group के साथ जो कि amino acids में present होते हैं और एक intermediate form करता है जिसको हम बोलते है hydrant ठीक है यह जो reduced product होता है यह दुबारा से react करता है blue color substance बनाता है जिसको हम die ketohydrine बोलते हैं जिसका नाम है rumen purple that absorb light at 570 nm पर जो क्या करता है absorb करता है light को ठीक है प्रोलीन एक ऐसा amino acid है जो कि yellow color देता है नीन हाइडिन टेस्ट पर it lacks alpha amino group क्योंकि इसके पास क्या नहीं होता है alpha amino group नहीं होता है ठीक है देखो simple सी बात है अगर मैं एक line में अगर आपसे नीन हाइडिन टेस्ट के बार में बोलू नीन हाइडिन टेस्ट क्या होता है अगर मा संदेग टेस्ट कर है ठीक है जो होता है जो नीन हाइडिन है यह एक oxidative agent होता है जो कि react करता है amino group के साथ और एक intermediate foam करेगा जिसको हम hydrant बोलेंगे और यह जो reduce product है यह react करके एक blue color का substance बनाता है जिसको हम dihydro keto, di keto hydrant बोलते हैं जिसको rumen purple भी हम बोलते हैं ठीक है, absorb होता है जो कि 570NM पर इसके साथ अगर हम देखे प्रोलीन, प्रोलीन के पास क्या नहीं होता है प्रोलीन के पास alpha amino group नहीं होता है इसके पास amino group होता है तो इसके वज़े से जो प्रोलीन है वो yellow color show करता है नीन हाइडिन टेस्ट में ठीक है किस तरह से करता है वो चीज अभी हम discuss भी करेंगे अब देख लेते हैं इसका principle क्या होता है गमिकल रिएक्ट करता है नीन हाइडवी के साथ जो की behave कर रहा है एक expedition के तरह when exposed to ninhydrin the amino acid undergo oxidative deemination जब यह expose होता है नीन हाइडवी के साथ यह चैप केमिकल रियक्ष्ण करता है नीन हाइडवी के साथ तो जो amino acid है वो oxidative deem addiction के अंदर जाता है और क्या क्या का चीज लिब्रेट करता है carbon dioxide और ammonia ठीक है यहां पर अगर आप इस उसमें देखेंगे यह जो निन हाइडिन है जब यह free ammonia group के साथ यह जैनेस्टू ग्रूप यहां पर प्रेसेंट है इसके साथ जब रियक्ट करेगा ठीक है और क्या बनाएगा reduce निन हाइडिन को फोर्म करता है तो जो निन हाइडिन है वो एक oxy strong oxidizing agent होता है जो कि oxidize करके reduced product को फोर्म करता है जिसको हम बोलते है reduced निन हाइडिन ठीक है तो जब यह reaction होती है तो उस time पर क्या होता है और decarboxylation भी होता है de amination का मतलब क्या है कि यह क्या करता है यह reduced करके ammonia और carbon dioxide को फोर्म करता है ठीक है यानि कि यहां पर क्या होगा जब यह पूरा process हो रहा होगा जब रियक्शन होगी तो इसके साथ जो product से निकलेंगे वो क्या निकलेंगे ammonia और carbon dioxide ठीक है फिर उसके बाद क से रियक्ट करती है किसके साथ फ्री आमोनिया के साथ ठीक है जो यह फ्री आमोनिया यहां पर जो फ्री आमोनिया पर इसके साथ यह दुबारा से क्या करती है ठीक है डियूस निन हाइडरीन एंड देन लिबरेटिड आमोनिया ठीक है तो यहां पर क्या होगा यह जो डियूस निन्ध हाइड्रीन है और जो वहाँ पर फिरी अमोनिय पर्जेंट है वो क्या करेंगे वो दुबारब सापस में क्या करेंगे रियक्ट करेंगे ठीक है और फिर से एक ब्ल्यू कलर का कमप्लेक्स यहाँ पर तयार हो जाएगा जिसको हम बोलते है रियूमन्स परपल ठीक है जो कि ब्लू कलर कॉंपलेक्स यहां पर फॉर्म हो जाता है जो कि रिड्यूस निन हाइड्रीन जो होता है वो मोर निन हाइड्रीन यानि कि रिड्यूस निन हाइड्रीन और जो निन हाइड्रीन होता है यह दुबारा से क्या करते हैं यहां पर फ्र अमोनिया के साथ combine करते हैं और फिर उसके बाद क्या form करते हैं एक blue color का complex form करते हैं जिसको हम human purple बोलते हैं ठीक है now the ammonia goes to react with another ninhydrin तो यहाँ पर जो ammonia present है जो free ammonia present है वो दुबारा से किसके साथ react कर रहा था निन हाइडिन के साथ और क्या form कर रहा है डाय कीटो हाइडिन को ठीक है जिसको हम human complex बोलते हैं जो कि responsible होता है deep blue color के लिए when the analyte contain the amino group और जब analyte के पास क्या होता है amino acids present होते हैं जैसे कि प्रोलीन में पाया जाता है तो एक yellow color complex को form करते हैं ठीक है इसी तरह से asparagine में भी asparagine जो होता है उसके अंदर basically क्या होता है जो color जो आपको दिखाए देता है वो कौन सा दिखाए देता है Brown color आपको दिखाए देता है कौन सा color दिखाए देगा Brown color दिखाए देगा ठीक है आपको मैं एक बार प्रोलीन की structure और asparagene की structure यहां पर दिखा देती हूं, यहां पर क्या है? CS2C, NH2 यहां पर किया है? free ammonia group यहां पर भी क्या है? एक fazendo है. ऐस्पाराजीन के अंदर ओ, proline के अंदर क्या होती है? NH group present होता है. यह देखो. ठीक है तो यहाँ पे आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है एक सिंद यहीं बही देख लो ठीक है यहाँ पे आपको क्या होता है UH उन्ह इसको हमिमीनी ग्रूप बोलते हैं ठीक है तोट इप रोलिन के अंदर का हुटता एमीनी गरूप परजेन होते हैं जो क्या करता है ब्राउन कलर शो करता है ठीक है इसी तरह से जो क्लरोत है है basically asparagene के पास भी क्या मिल रहा है? Aparagine के पास भी आपको free alkal stains मिल रहा है ठीके क्या मिल रहा है free ammonia मिल रहा है उसके साथ वहां पे queste kittone group भी present है至्थि अभी आपने देखा यह कने इस देखो खरीक्रे के थिए अगर हम आजाते है अपनी reaction पर टो यह जो है यह आपका क्या क्या officer क्या अपनी परोडिञ्ट करता है यह्य आपका प्रोडियूस करता है अपने Le мед क कुणि सा इंप्लिर्ण करता है ब्राउन कर टोग कैंशन 만들어 Alcen तो ब्ल्यव क्हारत से तसक्त्ती बाइल होता है विल्स प्रोलिन कर दो अधाया विघ। होता है बच्चो बताओ जल्दि Yes कौन सा कलर होगा Yellow कलर ठीक है अगर हम asparagine को ninhidrins में मिला दे तो कौन सा कलर ब्राउन कलर ठीक है यह questions आजाते हैं आपके proline के पास कौन सा group है और what proline को सा color show करता है यह यह questions बहुत important है यह हमेशा पूछे जाते है आपके ठीक है चलो अब यह किस तरह से हम प्रिपेर करते हैं यहां पर आप हेडिंग डाले ना प्रोसीजर ओफ नीन हाइडिन टेस्ट ठीक है तो पहले क्या होता है हम दो परसेंट सॉलूशन बनाएंगे नीन हाइडिन का और इसको प्रिपेर करने के लिए हम 0.2 ग्राम लेते हैं नीन दिश्टिल वॉटर के अंदर और कुछ ड्रोप अब हम क्या लेंगे कुछ ड्रोप क्या डालेंगे जो 2% नीन हाइडिन ए उसका ड्रोप को अधिक आपकी अमाइन ऐसिद परजेंट है ठीक है फिर उस ट्यूब को हम क्या करेंगे वो ट्यूब लेकर के उसको हम गरम वाव जो वाटर बात होते हैं आपके वहां पर रख देंगे ठीक है तो जैसे आप कुछ टाइम के लिए यानि कि प्रोक्स पास मिनट के लिए जैसे आप उसको वाटर बात में रखोगे तो वह क्या करेगा वह आपका डिजल्ट शो करने लेगा ब्लीव वॉयलेट कॉंप्लेक्स क इसतरह से देखो ठीक है अब यहां से हमने तीन ट्यूप्स लें टीक है इन तीन ट्यूप्स में यहाँ पर हमेरा आुमाइन ओएस थे जैस इसे आपसा हम नहीं डाला यह सिर्फ पानी है ठीक है तो इस ट्रेस को करने के लिए हमने क्या किया यहां पर हमाइन ऐसे डाले यहां पर माइन ऐसे डाल इसमें रिप वाटर रखा रखा अब हमने इस में चीश में डाल तो हम यह क्या देखते हैं इसकें अदर कोई भी घलर जो है ब्लू परपल्ब्लू कॉंप्लाइक जो है वह रही बना है इसका मतलब क्या है यह negative ninhiden test है ठीक है अगर यह purple blue color form हो जाता है इसका मतलब किया है कि यह क्या है positive ninhiden test है अगर आपका yellow color form हो रहा है इसका मतलब किया है कि आपका amino acid कौन से वाला है प्रोलीन जिसके पास कौन सा group present है इमीनो group ठीक है यह चीज आपको याद रखना और क्वेशन आ सकता है परपल colored complex जो होता है वो कब बनता है जब हम ninhiden जो है कौन से टेस्ट में बनता है तो कौन से टेस्ट में बनता है निन हाइडिन test के अंदर बनता है ठीक है जब हम ninhiden का test करते हैं तो free ammonia group जो होता है वो निन हाइडिन के साथ रियक्ट करके परपल blue color complex फोम करता है ठीक है और प्रोलिन के पास alpha group नहीं होता है और बिसिकली प्रोलिन के पास ना तो alpha group होता है और यहां पर आपको कौन सा group present होता है इमिनो group present होता है तो इसकी वज़े से क्या है yellow color show करता है ठीक है तो यहां पर आपने क्या देखा result में interpretation आपने क्या की क्या कि क्या मोनिया में primary secondary amino acid जो है अगर वो percent है तो हमें कौन सा color मिलेगा पर color मिलेगा ठीक है अगर hydroxy proline या proline present है तो कौन सा color आपको मिलेगा आपको yellow color color मिलेगा ठीक है अगर asphalogen present है तो आपको brown color obtain होगा अगर कोई change नहीं हो रहा है आपके tube के अंदर इसका मतलब क्या है उस analyte के अंदर कोई भी amino acid नहीं है कोई भी amino group नहीं है या कोई भी ammonia नहीं है ठीक है तो यह क्या है आपके result की interpretation है अब यहां पर आपका यह टॉपिक है तो complete होता है आई होप आश की वीडियो आपको पसंद आई होगी if you like it you can like share and subscribe to my channel मिलते हैं अब नेक्स वीडियो में बाबाई everyone thanks for joining